हमारे मंच में जो ये सामने बैनर लगा है, उसमें पाँच बातें लिखी हुई हैं। उसमें समरसता है, कुटुंब का प्रबोधन है, स्व के बारे में आग्रह है, स्वदेशी के बारे में आग्रह है और कानून का पालन, ये भी बातें घर से ही सिखाई जानी चाहिए। सारी चीजें पहले घर से ही शुरू हों, ऐसा एक आग्रह इस जागते हुए हिंदू समाज में सबको आत्मीय लगे, सबके लिए दरवाजे खुले हों, ऐसा प्रेमपूर्ण हिंदू घर, ये हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। हिंदू समाज की और एक संस्था है जो बहुत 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 मजबूत है। यहाँ का जातीय समाज, अन्य अन्य प्रकार की जातियाँ हैं, इसको लेकर अन्य अन्य प्रकार के विमर्श खड़े होते हैं। ध्यान में आता है कि जब मुगल आक्रामक आए तो अत्याचार और क्रूरता की पराकाष्ठा हुई। ऐसी परिस्थिति में विभिन्न समाज वो अंतर्मुखी हो गए, उनको शासन से कोई उम्मीद नहीं थी। उन्होंने अपने आप को अंतर्मुखी कर लिया। जैसे अमीबा को और उबलते पानी में डाल दिया जाता है तो अपने चारों तरफ एक शेल बना के, एक कवच बना के और सुप्त लुप्त हो जाता है। ऐसा ही कुछ हुआ और उसके कारण सामाजिक जीवन की जातियों बिरादरियों में बहुत संकीर्णता आ गई। पर बंधुओं, वास्तव में भारतीय समाज वो परस्परावलंबिता पर ही और आधारित है। आज जब नया युग आ रहा है, हिंदू जागरण आ रहा है, तो हमको इस बात के बारे में ध्यान रखना चाहिए कि ये जातियाँ क्या आपस में एक दूसरे से मिलकर बात नहीं कर सकती क्या? कभी जब ये सम्मेलन होते हैं तो क्या दो तीन वर्ग आपस में मिलकर संवाद नहीं कर सकते क्या? क्या सामाजिक जीवन में जिसको सप्लाई चेन कहते हैं, एक समय में थी वो सप्लाई चेन कालानुरूप समाज के अन्य अन्य समाज के लोग मिलकर नए मॉडल कालानुरूप नहीं बना सकते क्या? क्या अब हम कर लिए जरूरी है कि हम वैसे ही संकुचित और संकीर्ण रहे, हम खुल नहीं सकते क्या? ये होना ही है। यह बात अच्छे से हो। अंतरजातीय विवाहों को लेकर और कोई विवाद क्यों होने चाहिए? हमारे संस्कार हम सबको एक दूसरे के साथ मिल भी सकते हैं। ऐसा एक आत्मविश्वास का भाव इन संस्थाओं में भी आना चाहिए।
कुछ विषय सामाजिक सबके लिए होते हैं, चाहे वो मतांतरण का विषय हो या लव जिहाद का विषय होता है। इन सारे विषयों पर विभिन्न जातीय समाज क्यों नहीं साथ में भी आ सकते और अपने समाज में भी इस विषय पर आज हम सब ध्यान दें इन विषयों पर। ये इस नए हिंदू जागरण की बेला में हम सब के लिए करणीय है, आवश्यक है।